नमस्कार दोस्तों, परीक्षा से पहले सुपर प्रहार बात कर रहे हैं हम राजस्थान के इतिहास की। दोस्तों rajasthan history के टॉप एक सौ इक्यावन महत्वपूर्ण प्रश्न है जो इस क्लास के अंदर रहेंगे और हर एक टॉपिक से जो टॉप क्वेश्चन बनते हैं या विगत परीक्षाओं के अंदर पूछे गए हैं वो एक सौ इक्यावन क्वेश्चन इस क्लास के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों कम समय में अधिक प्रश्न, आप देखते हैं तीस चालीस क्वेश्चन अगर आप कहीं पर अटेंड करते हैं तो आपको लगभग एक घंटे का समय मिल जाता है, लेकिन यह तीस से पैंतीस मिनट की क्लास के अंदर एक सौ इक्यावन क्वेश्चन होंगे और वो भी वह प्रश्न जो बार बार एग्जामों में रिपीट हुए हैं दोस्तों। इसलिए अंत तक मेरे साथ बने रहें। आपसे आशा यही रखता हूं मित्रों की क्लास को जैसे ही आप शुरू कर रहे हैं एक बार शेयर कर दें, लाइक कर दें और जो नए साथी आ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। जागती जोत पत्रिका का प्रकाशन किया जाता है कहां से? राजस्थानी भाषा में साहित्य एवं संस्कृति अकादमी बीकानेर के द्वारा। इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो आपके सामने रहेगा, ऑप्शन ए सही रहेगा। दो नंबर क्वेश्चन, मरुवाणी क्या है? मरुवाणी है राजस्थानी भाषा की मासिक पत्रिका, ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में सर्वप्रथम किसने राजस्थान के राजसी शासक वर्ग के लिए पृथक शिक्षा संस्थान की आवश्यकता पर बल दिया था? किसने दिया था? कैप्टन वाल्टर ने दिया था। ऑप्शन से सही रहेगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर चार है, तरुण राजस्थान नामक समाचार पत्र के संस्थापक कौन थे? तरुण राजस्थान समाचार पत्र के संस्थापक कौन थे मित्रों? जे नारायण व्यास, ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच है, स्वतंत्रता पूर्ण राजस्थान का निम्नलिखित में से कौन सा समाचार पत्र आर्य समाज विचारधारा का संवर्धक नहीं था? स्वतंत्रता पूर्व की बात हो रही है यहाँ पे। कौन सा समाचार पत्र? देसी तेसी, जनहितकारक, परोपकार, राजपूताना गजट, ये नहीं था। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह, उन्नीस सौ बीस के दशक में राजनीतिक जागरण के उद्देश्य से किसने ब्यावर से राजस्थान अखबार का प्रकाशन किया था? किसने किया था? ऋषिदत्त मेहता ने किया था। ऑप्शन बी सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात में चलिए, राजस्थान में प्रकाशित सर्वप्रथम साप्ताहिक समाचार पत्र, साप्ताहिक समाचार पत्र कौन सा था? सजन कीर्ति सुधाकर था। ऑप्शन सी सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से किस समाचार पत्र ने बिजोलिया किसान आंदोलन को विस्तृत रूप में प्रचारित किया था? किसने किया था? प्रताप समाचार पत्र ने। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर नौ है, देवी शंकर तिवारी ने किस समाचार पत्र का प्रकाशन किया था?
किसका किया था दोस्तों? देवी शंकर तिवारी ने लोकवाणी का किया था। ऑप्शन स सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, जयनारायण व्यास ने अखंड भारत नामक दैनिक पत्रिका का प्रकाशन कहां से किया था? अखंड भारत नामक दैनिक पत्रिका का प्रकाशन किया था बंबई से। ऑप्शन स सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पत्रकारिता का भीष्म पितामह किसे कहते हैं? पत्रकारिता का भीष्म पितामह कहते हैं पंडित झाबरमल शर्मा को। ऑप्शन एस सही रहेगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर बारह है, अठारह मार्च 1948 में उद्घाटित मत्स्य संघ में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य शामिल नहीं था? कौन सा? मत्स्य संघ में अलवर था, भरतपुर था, जयपुर नहीं था, धौलपुर था। ऑप्शन स जयपुर सही रहेगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर तेरह है, माउंट आबू को राजस्थान राज्य में औपचारिक रूप से कब एकीकृत किया गया था? माउंट आबू को 1956 में एक जो औपचारिक राजस्थान है, जो राजस्थान राज्य बना, उसमें औपचारिक रूप से शामिल किया गया था। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, किस प्रदेश के विशाल राजस्थान में सम्मिलित होने से संयुक्त विशाल राजस्थान नामकरण हुआ था दोस्तों? किसके? मत्स्य संघ के। विशाल राजस्थान में जब सम्मिलित हुआ तो नाम हो गया संयुक्त विशाल राजस्थान। आगे क्वेश्चन है, एकीकरण के समय राजस्थान की एकमात्र जो मुस्लिम रियासत थी वो कौन सी थी मित्रों? एकमात्र मुस्लिम रियासत थी एकीकरण के समय और वो थी आपकी टोंक दोस्तों। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सत्यनारायण समिति ने एकीकरण को चौथे चरण में हाईकोर्ट किसको सौंपा था? हाईकोर्ट किसको दिया था? जोधपुर को दिया था दोस्तों। ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह है, एकीकरण के चौथे चरण में वन एवं सहकारी विभाग किसे सौंपा गया? वन एवं सहकारी विभाग किसको दिया गया था? कोटा को दिया गया था। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान की सबसे बड़ी रियासत थी कौन सी रियासत थी? मेवाड़ रियासत थी। क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान की सबसे प्राचीन रियासत थी मेवाड़। मारवाड़ थी सबसे जो बड़ी रियासत, प्राचीन रियासत थी आपकी मेवाड़ रियासत दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे साथी क्या कर देते हैं, मेवाड़ कर देते हैं यहाँ पे। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, राजस्थान के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी एवं उनके कार्यस्थल के संबंध में जो गलत युगम है वो आपको बताना है। करसन दत्त पालीवाल जोधपुर रियासत, जयनारायण व्यास जो सॉरी करसन दत्त पालीवाल धौलपुर रियासत, जयनारायण व्यास दो जोधपुर रियासत, रघुवर दयाल गो, गोयल बीकानेर रियासत, गोपीलाल यादव अलवर रियासत। ये गलत है, द ऑप्शन सही रहेगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर बीस है, जयनारायण व्यास के बारे में कौन सा कथन गलत है? वे मारवाड़ लोक परिषद के सक्रिय सदस्य थे। वे तरुण राजस्थान के संपादक थे। वह उन्नीस सौ इक्यावन में अपना पहला विधानसभा चुनाव है जो हार गए थे, बाद में किशनगढ़ से जीते। उन्होंने तीन बार, सही गलत है, दो बार राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया। ऑप्शन दस सही रहेगा। नेक्स्ट, जैन शिक्षा प्रचारक समिति की स्थापना 1905 में जयपुर में किसने की थी? किसने की थी? अर्जुन लाल सेठी ने की थी। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 22 है, वेदक सागर व पूजा पद्धति पुस्तकों की रचना किसने की? वेदक सागर और पूजा पद्धति ये जो पुस्तकें हैं ये जोरावर सिंह की है। ऑप्शन सही रहेगा। तेईस नंबर क्वेश्चन, सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में वीरबाला कालीबाई किस घटना में शहीद हुई थी? किस घटना में? रास्तापाल कांड के अंदर। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 24 है, अमरदास वैरागी साधु के वेश में अपना अंतिम समय किस क्रांतिकारी ने व्यतीत किया था दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी जोरावर सिंह बारहठ ने किया था। ऑप्शन दस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25 है, राजस्थान में बालिकाओं के लिए जन जय कन्या विद्यालय जो 1932 में स्थापित किया गया, ये स्थापित किसने किया था? नाम से पता कर लो, जे, तो जय नारायण व्यास ने। ऑप्शन सही सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, बागोर एवं तिलवाड़ा नामक स्थान मुख्यतया निम्न काल से संबंधित थे। बागोर और तिलवाड़ा की बात हो रही है, ये दोनों मध्य पाषाण काल से संबंधित थे। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, आठ सभ्यता का उत्खनन कार्य सर्वप्रथम किसके नेतृत्व में हुआ था? बात हो रही है आठ सभ्यता की, किसके नेतृत्व में? अक्षय कीर्ति व्यास के नेतृत्व में। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 28, चीनी यात्री हर्षवर्धन ने अपनी पुस्तक सियुकी में बेराट के लिए किस शब्द का प्रयोग किया है? बेराट के लिए पारियात्र। ऑप्शन स सही रहेगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 29 है, निम्नलिखित में से किस सभ्यता को ताम्रयुगीन सभ्यताओं की जननी कहा जाता है? ताम्रयुगीन सभ्यताओं की जननी कहा जाता है गणेश्वर सभ्यता को। ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा सेंधव स्थल घग्गर नदी के किनारे स्थित है? गिलूंड, आड़, पीलीबंगा, कालीबंगा। कालीबंगा है दोस्तों। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, बेराट जयपुर में स्थित किस डूंगरी से बौद्ध विहार के अवशेष मिले? बौद्ध विहार के अवशेष मिले थे बीजक डूंगरी से दोस्तों। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि सभ्यता के उत्खनन किए गए स्थल को महासतियों का टीला कहा जाता है। महासतियों का टीला कहा जाता है बागोर सभ्यता को। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैतीस है, महाभारत काल के अवशेष कहां से मिले?
अब देखिए अलवर के निकट बैराठ, ये जयपुर के निकट भी है, अलवर के निकट भी है, और भरतपुर के नौ से, भरतपुर के निकट है नौ, वहां से दोनों जगह से महाभारत काल के अवशेष मिले, तो ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, किस स्थल से मालव व आड़ सिक्के प्राप्त हुए? मालव व आड़ सिक्के कहां से? नगरी, सॉरी नगर, जो टोंक में नगर सभ्यता, वहां से मिले। ऑप्शन स सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, राजस्थान के कौन से ताम्रपत्र से रानी कर्मावती द्वारा जोर के प्रमाण मिलते हैं? पूर्व ताम्रपत्र से। किससे? पूर्व ताम्रपत्र से। स ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि शिलालेख में चौहानों को वत्सगोत्र ब्राह्मण कहा गया है। वत्सगोत्र ब्राह्मण कहा गया है बिजोलिया शिलालेख के अंदर। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, शेखावाटी क्षेत्र की कला संपदा के संरक्षण हेतु 28 जून 2006 को राजकीय संग्रहालय की स्थापना कहां पर की गई है मित्रों? तो शेखावाटी क्षेत्र की बात कर रहे हैं तो कहां पर? सीकर के अंदर। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, राजस्थान में फारसी भाषा का सबसे प्राचीन अभिलेख किस जिले में? फारसी भाषा का सबसे प्राचीन अभिलेख किस जिले में? अजमेर के अंदर है। ऑप्शन स सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पंचमार्क सिक्कों के बारे में सबसे पहले साक्ष्य प्राप्त हुआ? पंचमार्क सिक्कों के बारे में सबसे पहले साक्ष्य कहां से मित्रों? राजस्थान से। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चालीस है, मोहम्मद शाही व डोडिया सिक्के किस रियासत में प्रचलित थे? मोहम्मद शाही व डोडिया सिक्के ये थे जैसलमेर रियासत के अंदर प्रचलित। ऑप्शन एस सही है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर चलते हैं हम इकतालीस की ओर। स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा अठारह सौ तिरासी ईस्वी में परोपकारिणी सभा की स्थापना कहाँ की गई? कहाँ पर की गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, उदयपुर के अंदर। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, a survey work of ancient sites along the lost Saraswati river, ये किसका कार्य था मित्रों? ये कार्य था ओरेल स्टेन का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, राजस्थान के किस सभ्यता स्थल से भूकंप के साक्ष्य प्राप्त हुए? भूकंप के साक्ष्य मिले कालीबंगा सभ्यता से। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, किस पुरातत्व स्थल को ओजारू की नगरी भी कहा जाता है? ओजारू की नगरी कहा जाता है कुराड़ा, जो कहां पर मिली है? नागौर जिले में। ऑप्शन स यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, बागोर भीलवाड़ा सभ्यता का उत्खनन कार्य किसके द्वारा किया गया था? बागोर भीलवाड़ा का उत्खनन कार्य किसने किया था?
यह कार्य किया था डॉक्टर वीरेंद्र नाथ मिश्र ने। ऑप्शन से सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, किसने उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में गणेश्वर सभ्यता जो सीकर में है, नीम का थाना में, की पहचान की थी? गणेश्वर सभ्यता की पहचान की थी रतन रतन चंद्र अग्रवाल ने। सह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सैतालीस, तिलवाड़ा बाड़मेर का उत्खनन किसके द्वारा किया गया? तिलवाड़ा बाड़मेर का उत्खनन किया गया था वीरेंद्र नाथ मिश्र के द्वारा। ऑप्शन एस सही रहेगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखिए, अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना दुर्ग जीतने के बाद किस सेनापति के नेतृत्व में, सिवाना दुर्ग को जीतने के लिए किस सेनापति के नेतृत्व में जो सेना है वो भेजी थी दोस्तों? किसके नेतृत्व में? कमालुद्दीन गुर्ग के नेतृत्व में। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनपचास है, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय सिवाना का शासक, सिवाना का शासक था शीतलदेव सोनगरा। कौन था? शीतलदेव सोनगरा। ऑप्शन से सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पचास है, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा सिवाना जीतने के बाद इसका भार किसे सौंपा था? सिवाना जीतने के बाद सेनापति कमालुद्दीन गुर्ग को इसका भार सौंपा गया था। ऑप्शन दस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के दौरान सिवाना के शासक सातलदेव के साथ विश्वासघात किसने किया था मित्रों? किसने किया था? बावले ने किया था। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बावन है, सिरोही में चौहान वंश की नींव किस शासक ने रखी थी? सिरोही के अंदर जो चौहान वंश है इसकी नींव किसने रखी थी? लुम्बा ने रखी थी। ऑप्शन दस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन, तिरपन नंबर क्वेश्चन, सिरोही के चौहान वंश के संस्थापक लुम्बा की राजधानी, लुम्बा की राजधानी कौन सी थी मित्रों? चंद्रावती थी। ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौपन है, सिरोही के किस शासक ने खानवा युद्ध में राणा सांगा की सहायता की थी? खानवा युद्ध में राणा सांगा की सहायता सिरोही के किस शासक ने? अखेराज देवड़ा ने की थी। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पचपन है, सिरोही के किस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि की थी? ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि की थी शिव सिंह ने। सिरोही के शासक थे शिव सिंह। सही ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर छप्पन, मेहरानगढ़ दुर्ग में चामुंडा माता मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? चामुंडा माता मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? राव जोधा ने करवाया था। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, सोलह सौ चौवालीस ईस्वी में मारवाड़ के अमर सिंह राठौड़ व बीकानेर के करण सिंह के मध्य कौन सा युद्ध लड़ा गया था?
तो 1644 की बात हो रही है, कौन सा युद्ध लड़ा गया था? मतीरे की राड़ हुई थी। ऑप्शन सही। अमर सिंह राठौड़ नागौर के शासक थे। नेक्स्ट, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों की सहायता करने वाला जोधपुर का शासक, जो प्रथम विश्व युद्ध होता है उसमें अंग्रेजों की सहायता करने वाला जोधपुर का शासक था सुमेर सिंह। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, चीन के बॉक्सर युद्ध के दौरान मारवाड़ के किस शासक ने अपनी सेनाएं भेजी थी? चीन का बॉक्सर युद्ध हुआ था, उसमें मारवाड़ का शासक था सरदार सिंह, जिसने अपनी सेनाएं भेजी थी। ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर साठ है, आसनाथ जी ने राठौड़ों की शक्ति का केंद्र किसे बनाया? आसनाथ जी ने राठौड़ों की शक्ति का केंद्र बनाया था, वो बनाया था गुंदोज को। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, किशनगढ़ रियासत के संस्थापक किशन सिंह मारवाड़ के किस शासक के पुत्र थे? मारवाड़ के शासक मोटा राजा उदय सिंह के पुत्र थे किशन सिंह दोस्तों। The option सही रहेगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बासठ है, किशनगढ़ राज्य की स्थापना किशन सिंह द्वारा कब की गई? किशनगढ़ राज्य की स्थापना कब की गई थी? 1611 ईस्वी के अंदर। ब ऑप्शन है जो आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मारवाड़ के शासक गज सिंह की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? गज सिंह की मृत्यु हुई थी आगरा के अंदर। ब ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौसठ है, जोधपुर में गुलाब सागर व रानीसर तालाब का निर्माण किसने करवाया था? गुलाब सागर व रानीसर तालाब का निर्माण करवाया था गुलाब राय ने। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, मारवाड़ के शासक राव मालदेव का 1531 ईस्वी में राज्याभिषेक किस स्थान पर हुआ था? 1531 के अंदर जो राज्याभिषेक हुआ था वो सोजत के अंदर हुआ था, पहला राज्याभिषेक। द्वितीय राज्याभिषेक है जो जोधपुर पोर्ट में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीकानेर के किस शासक ने देशनोक में स्थित करणी माता के मंदिर का निर्माण करवाया था? मित्रों जो वर्तमान स्वरूप हम देखते हैं ये तो करवाया था राव गंगा ने, लेकिन जो पहले मंदिर बनवाया था वो बनवाया था महाराजा करण सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीकानेर के शासक किस शासक को जागलधर बादशाह भी कहा जाता है? किसको कहा जाता है? राव करण सिंह को। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, खानवा के युद्ध में बीकानेर के राव जेतसी ने किसके नेतृत्व में सेना भेजी थी? राव कल्याणमल के नेतृत्व में सेना भेजी थी। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 69, बीकानेरी चित्रकला की शुरुआत किसके काल से मानी जाती है? बीकानेरी जो चित्रकला है उसकी शुरुआत मानी जाती है राय सिंह के काल से। ऑप्शन दस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्तर, किसके शासन काल में दयाल दास ने बीकानेर रा राठौड़ ख्यात नामक कृति की रचना की थी? किसके काल में?
किसके काल में दोस्तों, किसके शासनकाल में की थी इसकी रचना? महाराजा रतन सिंह के काल में। ऑप्शन सही सही रहेगा। नेक्स्ट है, किसके शासनकाल को बीकानेर चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है? किसके काल को कहा जाता है? महाराजा अनूप सिंह के काल को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बेहतर है, राव लूणकरण को कलयुग का करण किस शिलालेख में वर्णित किया गया है? कलयुग का करण कहा गया है जूनागढ़ शिलालेख के अंदर। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, बीकानेर के शासक दलपत सिंह को किस मुगल शासक पद से हटाया था? किस मुगल से ने जो शासक पद है उससे हटाया था दोस्तों दलपत सिंह को किसने किसने हटाया था? जहांगीर ने हटाया था। वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, किस किस पुस्तकालय में खजूर के पत्तों पर लिखी हुई पांडुलिपियों का संग्रह मिलता है? किस पुस्तकालय में मिलता है? यह मिलता है अनूप पुस्तकालय के अंदर। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, जहांगीर ने किस शासक को अहमदनगर में अहमदनगर के मलिक अंबर के विरुद्ध भेजा था दोस्तों? किसको भेजा था? मिर्जा राजा जयसिंह को भेजा था। वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स सेवेंटी सिक्स है, जयपुर में स्थित रामनिवास बाग का निर्माण किस शासक ने करवाया था? रामनिवास बाग का निर्माण किसने करवाया था? सवाई राम सिंह द्वितीय ने करवाया था। ऑप्शन सही सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, हिंदू, इस्लामिक व ईसाई शैली में निर्मित मुबारक महल का निर्माण किसने करवाया था? मुबारक महल का निर्माण करवाया था माधो सिंह द्वितीय ने। वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 78 है, मिर्जा राजा जयसिंह व शिवाजी के मध्य पुरंदर की संधि कब हुई थी? जयसिंह व शिवाजी के मध्य जो पुरंदर की संधि है ये हुई थी 11 जून सोलह ईस्वी को। 11 जून सोलह ईस्वी को। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 79, किस शिलालेख में कच्छावा शासक को रघुकुल तिलक कहा गया है? कच्छावा शासक को रघुकुल तिलक कहा गया बिजोलिया शिलालेख में। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 80, पृथ्वीराज कच्छावा के काल में गलता जयपुर में किस संप्रदाय की स्थापना हुई? किस संप्रदाय की? रामानुज संप्रदाय की स्थापना हुई थी। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 81, कच्छावा वंश के किस शासक ने आमेर महलू का निर्माण करवाया था? आमेर महलू का निर्माण करवाया था राजा मानसिंह ने। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 82 है, 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास को वृहत राजस्थान का राजप्रमुख किस शासक को बनाया गया था? वृहत राजस्थान का राजप्रमुख बनाए गए थे मानसिंह द्वितीय। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 83 है, सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में अंग्रेज सेनापति जॉर्ज थॉमस ने जयपुर के शासक पर आक्रमण किया था।
जयपुर के किस शासक पर आक्रमण किया था दोस्तों? सवाई प्रताप सिंह पे। सही ऑप्शन सही रहेगा आपका। नेक्स्ट, मेवाड़ के अमर सिंह द्वितीय की पुत्री चंद्र कुंवरी का विवाह किस शासक के साथ हुआ था? अमर सिंह की पुत्री थी चंद्र कुंवरी, जिसका विवाह हुआ था सवाई जय सिंह के बाद, और इससे जो पुत्र संतान हुई उसको लेकर यहां पर युद्ध भी हुआ। आगे चलिए, पंडित नयनुराम शर्मा किस प्रजामंडल से संबंधित थे? नयनुराम शर्मा की बात हो रही है, अलवर, मारवाड़, सिरोही या कोटा, इनमें से नयनुराम थे कोटा प्रजामंडल से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छियासी है, शाहपुरा प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? बात कर रहे हैं यहां पर शाहपुरा प्रजामंडल की, तो 1938 ईस्वी में। सही ऑप्शन सही रहेगा। मारवाड़ प्रजामंडल का गठन कब किया गया? मारवाड़ प्रजामंडल है, इसका गठन हुआ था 1934 में। ब ऑप्शन सही रहेगा आपका। क्वेश्चन नंबर 88, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन में देसी रियासतों के स्वतंत्रता आंदोलन को अपने अंग के रूप में अपनाया था दोस्तों? हरिपुरा अधिवेशन के अंदर। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 89 है, राजपुताने के किस राजघराने ने प्रजामंडल को संरक्षण दे रखा था दोस्तों? किस राजघराने ने? बीकानेर ने। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, राजस्थान सेवा संघ का निर्माण 1919 में विजय सिंह पथिक, रामनारायण चौधरी, हरिभाई किंकर द्वारा किस स्थान पर किया गया था दोस्तों? कहां पर? वर्धा, महाराष्ट्र में। ऑप्शन सही सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, राजपूताना मध्य भारत सभा का प्रथम अधिवेशन सन 1919 में कहां हुआ था? दिल्ली में हुआ था। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बानवे, जमनालाल बजाज ने 1927 ईस्वी में चरखा संघ की स्थापना कहां पर की थी? चरखा संघ, जमनालाल बजाज ने 1927 में चरखा संघ की स्थापना कहां पर की? जयपुर के अंदर। नेक्स्ट आपका अठारह में किस शहर में परोपकारिणी सभा की स्थापना हुई? परोपकारिणी सभा की स्थापना हुई थी उदयपुर शहर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 17 जुलाई 1948 को किस राज्य में बीरबल दिवस मनाया गया? बीरबल दिवस मनाया गया था बीकानेर राज्य के अंदर। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंचानवे देखिए, भारत विलय में सबसे अंत में किस रियासत ने हस्ताक्षर किए थे? किसने किए थे? धौलपुर रियासत ने। सही ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 96 है, राजस्थान के कौन से चरण में जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर व बीकानेर को मिलाया गया था। इन सभी को मिलाया गया था चतुर्थ चरण के अंदर। कौन से चरण में? चतुर्थ चरण के अंदर। पहला मत्स्य संघ, दूसरे के अंदर जो दक्षिणी राजस्थान की रियासतें, वो रियासतें नौ रियासतें एक ठिकाना, फिर उनके तीसरे चरण में उनमें मेवाड़ मिला और चौथे चरण में उन सभी में ये मिला दोस्तों। आगे चलिए, 25 मार्च 1948 को पूर्वी राजस्थान में शामिल होने वाली रियासत है इसमें से किशनगढ़ है, शाहपुरा है, कोटा है, उक्त सभी है। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे है, 25 मार्च 1948 को राजस्थान में जिस रियासत का विलय हुआ वह थी कौन सी रियासत? सिरोही, भरतपुर, प्रतापगढ़ थी वो। सही ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट है, मत्स्य संघ का प्रथम राजप्रमुख किस रियासत का शासक बना? किस रियासत का बना था? धौलपुर रियासत का। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन सौ, अजमेर मेरवाड़ा के विलय के साथ राजस्थान राज्य के एकीकरण की प्रक्रिया किस वर्ष पूर्ण हुई? 1956 के अंदर। ऑप्शन एस सही यहां पे रहेगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 101 है, भारत सरकार ने 5 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को सिरोही का प्रशासन किस सरकार को सौंपा? सिरोही का प्रशासन सौंपा था बंबई सरकार को। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 102 है, एकीकरण के अंतिम चरण में मध्य प्रदेश का सुनेल टप्पा नामक स्थान राजस्थान के किस जिले में मिलाया गया दोस्तों? किस जिले में? कोटा जिले में। और कोटा जिले में सुनेल टप्पा मिलाया गया। झालावाड़ का है कुछ भाग है जो सिरोही क्षेत्र है वो दिया गया था मध्य प्रदेश को। आगे चलिए, मत्स्य संघ का कौन सा राज्य जनता के बहुमत के आधार पर उत्तर प्रदेश के साथ विलीनीकरण के लिए तैयार था दोस्तों? कौन सा? धौलपुर राज्य। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 104 है, अठारह सौ तिरासी ईस्वी में गोविंद गिरी ने मेवाड़, डूंगरपुर, गुजरात और मालवा के भील और गरासिया जाति के लोगों को संगठित करने के लिए किस सभा की स्थापना की थी? संप सभा की स्थापना की थी। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पचास एक सौ पांच है, माधो सिंह व गोविंद सिंह का संबंध निम्नलिखित में से किस किसान आंदोलन से है? माधो सिंह और गोविंद सिंह का संबंध किस किसान आंदोलन से? अलवर किसान आंदोलन से। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 106 है, भीलू ने मोतीलाल तेजावत के नेतृत्व में कौन सा आंदोलन प्रारंभ किया जिसका प्रमुख उद्देश्य भारी लगान व बेगार से भील कृषकों को मुक्त करवाना था दोस्तों? यह आंदोलन था एक ही आंदोलन दोस्तों।
गोविंद गुरु के नेतृत्व में हुआ था, वो भगत आंदोलन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना को महात्मा गांधी ने डायर के करते से दुगनी विभत्स कांड बताया दोस्तों? किस घटना को? नीमूचना घटना, मई 1925 में जो घटित हुई। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से कौन बिजोलिया किसान आंदोलन का नेता था? इनमें से बिजोलिया किसान आंदोलन का साधु सीताराम दास, ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट, किसानों से वसूल की जाने वाली विविध लाग बागों का उल्लेख किसमें प्राप्त होता है? यह प्राप्त होता है चोकली ताम्रपत्र जो चौदह सौ तिरासी ईस्वी का है, उसमें वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 110 है, बिजोलिया किसान आंदोलन के दौरान प्रवर्तित विद्या प्रचारिणी सभा के प्रवर्तक थे कौन थे मित्रों? विजय सिंह पथिक थे। वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 111 है, शेखावाटी ब्रिगेड का मुख्यालय कहां स्थित था? शेखावाटी ब्रिगेड का मुख्यालय था झुंझुनू में। कहां पर? झुंझुनू के अंदर। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 112 है, अंग्रेज राजपूत राज्यों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में सफल रहे, क्यों रहे? क्या कारण था? स्थानीय शासकों ने क्रांतिकारियों का साथ नहीं दिया, इस वजह से। ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय किन छावनियों ने विद्रोह में भाग नहीं लिया था? किन किन छावनियों ने? ब्यावर व खेरवाड़ा ने भाग नहीं लिया था। वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अंग्रेजों ने अपनी शपथ भंग की है, क्या उन्होंने अवध पर अधिकार नहीं किया? अतः उन्हें यह अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि भारतीय अपनी शपथ का अनुपालन करेंगे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संबंध में यह कथन किसने कहा था मित्रों? ये कहा था मोहम्मद अली बेग ने। The option सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एजीजी जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस की सेना को 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को क्रांतिकारियों ने आउवा के निकट किस स्थान पर परास्त किया था? कहां पर? चेलावास, काले व गोरू का युद्ध। ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की सेना को पराजित करने वाला था कौन था मित्रों? आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह। The option सही रहेगा। नेक्स्ट, कौन सा कोट सुमेलित नहीं है? राज्य पॉलिटिकल एजेंट दिए गए, Udaipur C L Sawers, Kota major Burton, Jaipur major Lawrence, नहीं गलत है, और भरतपुर मेजर निक्सन। तो सही ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, अठारह सौ सत्तावन में कोटा का विद्रोह, कोटा विद्रोह हुआ, उसका नेता कौन था? कोटा विद्रोह का नेता था मेहराब खां दोस्तों। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, बैरकपुर की छावनी के प्रमुख क्रांतिकारी कौन थे? बैरकपुर छावनी के प्रमुख क्रांतिकारी थे मंगल पांडे। ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 120 है, अठारह सौ सत्तावन में आवा में किस ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट की हत्या की गई थी? किसकी की गई थी? कैप्टन मेक मेसन, मोक मेसन या मेक मेसन की। वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 21 है, किस स्थान को वागड़ का जलियांवाला बाग कहा जाता है? वागड़ का जलियांवाला बाग कहा जाता है मानगढ़ धाम को। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन या संगठन भीलू के उत्कर्ष से संबंधित नहीं है? इनमें से राजस्थान सेवा संघ नहीं है, भगत, एकी और वनवासी ये आपके भीलू के उत्कर्ष से संबंधित है, तो ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट, शेखावाटी के ग्राम कटरातल में अप्रैल 1934 ईस्वी में किसके नेतृत्व में हजारों जाट महिलाओं ने किसान आंदोलन में भाग लिया था दोस्तों? किसके नेतृत्व में? किशोरी देवी के नेतृत्व में। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 24 है, निम्नलिखित में से किसने मेव कृषक आंदोलन का नेतृत्व किया था? मेव कृषक आंदोलन का नेतृत्व किया था यासीन खान ने। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25 है, बोमट के भील आंदोलन को किस नाम से भी जाना जाता है? बोमट के भील आंदोलन को किस नाम से जाना जाता है मित्रों? एक ही आंदोलन के नाम से। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, नानक जी भील व देवीलाल जी गुज्जर का संबंध निम्नलिखित में से किस आंदोलन से था? किससे था? बूंदी किसान आंदोलन से। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, निम्नलिखित में से किसने डेली हेराल्ड समाचार पत्र के माध्यम से सीकर के किसानों की समस्या को प्रकाशित किया था दोस्तों? किसने? रामनारायण चौधरी ने। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 28 है, 1916 में निम्नलिखित में से किसने बिजोलिया किसान पंचायत का आयोजन किया था? बिजोलिया किसान पंचायत का आयोजन किया था विजय सिंह पतीक ने। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, निम्नलिखित में से कौन 1921-22 में मेवाड़ के भीलू के आदिवासी किसान आंदोलन के महत्वपूर्ण व्यक्तियों में से एक है? मेवाड़ के भीलू के आदिवासी किसान आंदोलन हुए, उनमें महत्वपूर्ण व्यक्ति इनमें से कौन है? मोतीलाल तेजावत है। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 30 है, राजपूत वैदिक आर्यों की संतान है, इस मत के प्रतिपादक कौन थे मित्रों? राजपूत वैदिक आर्यों की संतान है, यह बताया डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 131, बसंतगढ़ का शिलालेख किस वंश से संबंधित है?
चावड़ा वंश से। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 132, लॉर्ड लेग ने होलकर, सिंधिया, अमीर खां की सम्मिलित सेना को कहां परास्त किया था? लेक ने कहां पर किया था मित्रों? बेर के अंदर। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 33 है, राजस्थान के प्रत्येक राज्य में महकमा बकायत होता था, जो महकमा बकायत अच्छी फसल के समय शेष राजस्व वसूलता था। ऑप्शन ए यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट है, वागड़ के परमार राजवंश की राजधानी कहां थी? कहां पर थी? अधुना। ऑप्शन द सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डूंगरपुर राज्य में गुहिल राजवंश का संस्थापक, डूंगरपुर राज्य में गुहिल राजवंश का संस्थापक था सामंत सिंह। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 36 है, इतिहास में कौन सा शासक मालदेव मुछाला के नाम से विख्यात है? मालदेव मुछाला के नाम से राव मालदेव, सातलदेव सोनगरा, मालदेव सोनगरा तीनों ही नहीं है, इनमें से कोई नहीं। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस में चलिए मित्रों, सैंतीस नंबर है, कानड़देव था, कानड़देव जालोर का शासक था ये। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निम्नलिखित में से कौन सा शासक जालोर के चौहान वंश से संबंधित नहीं था? इनमें से देखिए उदय सिंह ही नहीं है, वत्सराज, कीर्तिपाल और समर सिंह ये तीनों तो है, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, फरिश्ता के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी का जालोर पर द्वितीय आक्रमण किस वर्ष में हुआ था? जालोर पर अलाउद्दीन खिलजी का द्वितीय आक्रमण हुआ था 1310 में। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चालीस, सन ग्यारह सौ सतहत्तर ईस्वी में सामंत सीमा के द्वारा के द्वारा के हाथों पराजित होने के बाद डूंगरपुर राज्य की स्थापना की गई थी। किसके द्वारा? भीमदेव द्वितीय के द्वारा। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, जालोर के शासक एवं अलाउद्दीन खिलजी के मध्य संघर्ष की जानकारी निम्न में से किस ग्रंथ से प्राप्त होती है? किससे? हमीर महाकाव्य से। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कानड़देव सोनगरा दिल्ली सल्तनत के किस शासक से युद्ध करते हुए वीरगति को प्राप्त हुआ था? कानड़देव सोनगरा जलालुद्दीन खिलजी से। ऑप्शन द सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा शिलालेख प्रतिहारों का इतिहास बताता है? प्रतिहारों का इतिहास बताने वाला शिलालेख कौन सा है मित्रों? कौन सा शिलालेख है? मंडोर शिलालेख है। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, भोज यानी मिहिर भोज किस वंश का शासक था?
किस वंश का शासक था? गुर्जर प्रतिहार वंश का शासक था। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 45 है, मंडोर में किस वंश का शासन था? मंडोर में था प्रतिहार वंश का शासन। वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 46, उदयसिंह सूरी ने कुवलयमाला नामक ग्रंथ की रचना किसके काल में की थी? कुवलयमाला नामक ग्रंथ की रचना की थी वत्सराज के काल में। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 47 है, प्रतिहार वंश में किस शासक को पितृहंता कहा जाता है? प्रतिहार वंश में पितृहंता शासक मिहिर भोज थे दोस्तों। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 48 है, किस प्रतिहार शासक को निर्भय नरेश कहा जाता है? निर्भय नरेश कहा जाता है महेंद्रपाल प्रथम को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बन सकता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रतिहार शासक के काल में महमूद गजनवी ने कन्नौज पर आक्रमण किया था? महमूद गजनवी ने कन्नौज पर आक्रमण किया था, उस समय प्रतिहार शासक थे राज्यपाल। सह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 50 है, राष्ट्रकूट वंश के शासक दंती दुर्ग को किस प्रतिहार शासक ने हिरण्य गर्भदान यज्ञ हेतु उज्जैन आमंत्रित किया था दोस्तों? किसने किया था? नागभट प्रथम ने। ऑप्शन एस सही रहेगा। और आज की क्लास का अंतिम क्वेश्चन एक सौ इक्यावन नंबर, सुमेलित कीजिए समाचार पत्र और कहां से ये निकले वो बताना है। जय हिंद, जय हिंद निकला था कोटा से, तरुण राजस्थान ब्यावर से, नवीन राजस्थान अजमेर से, राजस्थान केसरी वर्धा से। 2 4 3 1, ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। तो राजस्थान इतिहास की ये थी मैराथन क्लासेज एक सौ इक्यावन प्रश्नों की। कैसी लगी आपको कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।